Back to my channel easy learning hundred percent. तो स्टूडेंट आज मैं स्टैंडर्ड फर्स्ट EVS का चैप्टर नंबर सेवन कराने जा रही हूँ, जो कि है आर क्लोथ्स. यस, तो जैसा कि हमारा यूनिट टू चालू है जिसमें हमारे नीड से रिलेटेड है। हमारे नीड्स क्या है, तो फूड का जो भी नीड है सबसे पहला है हमारा फूड, तो वो चैप्टर मैंने कंप्लीट कर दिया है। तो आज हम करेंगे आर क्लोथ्स मीन्स हमारे कपड़े। ओके, पहला खाना, दूसरा हमें कपड़ा चाहिए, राइट। सो आज हम अपने क्लोथ्स के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं topic our clothes chapter seven. We wear clothes to cover our body. Yes, हम कपड़े पहनते हैं अपनी बॉडी को ढकने के लिए, उसे कवर करने के लिए। Clothes protect our body from heat, cold and rain. Yes, हम कपड़े क्यों पहनते हैं? ओके, ताकि हमारी हमारी जो बॉडी है वो बहुत ज़्यादा गर्मी से, ठंडी से, बारिश से बच सके। ओके, तो इसलिए हम कपड़े पहनते हैं। क्लोथ्स कीप अस क्लीन। दूसरी बात, कपड़े से हम साफ सुथरे रहते हैं। We were we wear clothes to suit the seasons. हम वैसे कपड़े पहनते हैं जो क्लाइमेट को सूट करे, जो सीज़न को सूट करे, राइट। जैसे कि अभी गर्मी का सीज़न चल रहा है तो हम कैसे कपड़े पहनते हैं, हल्के फुल्के कॉटन के कपड़े पहनते हैं, ओके, ताकि हमारी बॉडी ठंडी रहे। और ठंडी में हम गर्म कपड़े कब पहनते हैं, लाइक वुल से बने हुए, ऊन से बने हुए, ओके, मोटे मोटे कपड़े पहनते हैं ताकि हमार हमें जो हमारी बॉडी को जो है गर्मी मिल सके, ओके, और ठंडी से बच सकें। बारिश में ऐसे कपड़े पहनते हैं जो जो भीगे नहीं, लाइक रेनकोट ऊपर से पहनते हैं ताकि हम बारिश से भीगे नहीं, ओके, अम्ब्रेला यूज़ करते हैं। तो सीजनल, ओके, सीज़न के हिसाब से हम कोई चीज़ यूज़ करते हैं, कपड़े अपने यूज़ करते हैं। तो आज सीजनल क्लोथ्स, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है सीजनल क्लोथ्स। तो पहले देखिए स्टार्ट करते हैं इन समर। समर में, गर्मी में, समर मीन्स गर्मी, गर्मी में हम कैसे कपड़े पहनते हैं? We wear light, light means हल्के कपड़े, कॉटन के clothes to keep us cool, ताकि वो हमें ठंडा रख सके। कॉटन जो है हमारी बॉडी को कूल रखता है, ठंडा रखता है। तो ये सारे देखिए शॉर्ट्स पहनते हैं बॉयज़ और गर्ल्स स्कर्ट्स पहनती है, फ्रॉक पहनती है, राइट। सो सेकंड है इन विंटर। देखिए ठंडी का सीज़न है, विंटर, अभी भी विंटर चल रहा है। We we wear heavy woollen clothes to keep us warm. हम मोटे मोटे हैवी कपड़े पहनते हैं ताकि हमें वो गर्म रख सके, राइट, ठंडी से बचा सके। तो देखिए मफलर है, फिर शॉल है, स्वेटर है, क्या वुल से बने हुए कैप हैं, ओके। तो ये सारी चीज़ें स्वेटर्स वगैरह पहनते हैं ठंडियों में। नंबर थ्री है इन रेनी सीज़न। ओके, बारिश में हम कैसे कपड़े पहनते हैं? वी वेयर प्लास्टिक और रबर रेनकोट्स। रेनकोट पहनते हैं जो कि प्लास्टिक या फिर रबर से बनी होती है। दे कीप अस ड्राई, जो कि हमें सूखा रखते हैं, पानी अंदर सोखता नहीं है हमारी बॉडी में, वो फिसल जाता है उस पर से। Okay, we also use umbrellas and gumboots. Umbrella का इस्तेमाल करते हैं, पैरों के लिए गमबूट्स पहनते हैं, ओके, ताकि हमारे पैर गीले ना हों। तो ये हो ये तो हो गए सीजनल क्लोथ्स। अब देखते हैं कुछ और टाइप्स के clothes. First, party and festival clothes. ये स्टूडेंट, आप जो भी रेगुलर पहनते हो कपड़े, बट वो पार्टी में जो पहनते हो उससे डिफरेंट होता है राइट आप पार्टी में जो पार्टी में अलग कपड़े पहनते हो, अगर आ, कोई भी पार्टी है लाइक बर्थडे पार्टी हो मैरिजेस हो शादियाँ हो तो उसमें हम बहुत ही कलरफुल और अट्रैक्टिव कपड़े पहनते हैं right so we wear attractive colourful clothes for parties marriages festivals and functions कोई भी फ़ंक्शन हो फेस्टिवल कोई त्यौहार हो पार्टी हो, शादी हो राइट तो हम बहुत ही कलरफुल डिज़ाइनदार कपड़े पहनते हैं राइट सो आर यूनिफॉर्म फिर है हमारा यूनिफॉर्म जो आप स्कूल पहन के जाते हो यूनिफॉर्म यूनी मीन्स एक जैसा। तो स्कूल में सबके कपड़े एक जैसे होते हैं यूनिफॉर्म होते हैं। Yes so sometimes a group of children and people wear same similar clothes बहुत जगह ऐसा होता है जहाँ पे सिमिलर कपड़े पहने जाते हैं, जैसे कि पुलिस के कपड़े, देखिए पुलिस के सेम यूनिफॉर्म होती है राइट ट्रैफ़िक पुलिस की ओके डॉक्टर्स की डॉक्टर्स के भी कोट होते हैं वाइट तो ऐसे अलग अलग सबके यूनिफॉर्म्स होते हैं लाइक पोस्टमैन के होते हैं राइट सेम खाकी कलर के होते हैं तो इस तरीके से जो है कि सबके यूनिफॉर्म्स होते हैं बहुत सारे प्रोफेशन में। So there are called uniforms उसे हम यूनिफॉर्म कहते हैं। Children in school wear uniform बच्चे स्कूल में यूनिफॉर्म पहनते हैं। People in the hospitals yes hospital में भी आ, कुछ ड्रेस कोड होता है। पुलिस में आर्मी में नेवी में एयरफोर्स में ओके सबके अपने अपने यूनिफॉर्म्स होते हैं राइट देखिए नर्स हैं यहाँ पे देखिए इंस्पेक्टर है पुलिस फिर यहाँ पे आर्मी है ओके फिर नेवी है तो ऐसे सबके अलग अलग क्लोथ्स होते हैं। We must always wear clean clothes हमें हमेशा साफ़ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए। They make us feel clean fresh and smart अगर आप साफ़ सुथरे कपड़े पहनोगे तो आप अच्छा फील करोगे फ्रेश फील करोगे और स्मार्ट भी लगोगे। केयर ऑफ़ आवर क्लोथ्स सिर्फ़ कपड़े पहनना ही नहीं, हमें उसकी केयर भी करना है स्टूडेंट येस तो हमें अपने कपड़ों की केयर भी करनी चाहिए, उसकी देखभाल भी करनी चाहिए। फ़र्स्ट पॉइंट है we must take care of our clothes to keep them clean सबसे पहले हमें ये केयर करना है कि हमारे कपड़े जो है हमेशा साफ़ रहें। We must wash them with soap brush and clean water उसे आपको अच्छे तरीके से साबुन से ब्रश अगर कोई दाग लगाए तो ब्रश यूज़ करें और साफ़ पानी से उसे धोएँ। We must keep them in cupboard when they are dry और जब वो सूख जाए तो उसे फोल्ड करके कबर्ड में अच्छे से रखना चाहिए। We must stitch our clothes when torn अगर कपड़े कहीं फट जाते हैं कहीं भी किसी तरीके से कोई सिलाई खुल जाती है तो उसे हमें स्टिच मीन सिल देना चाहिए। We should not use or wear other clothes हमें कभी भी किसी और के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। क्यों? क्योंकि कभी कभी इन्फेक्शन भी होता है, किसी को इन्फेक्शन तो आप उसके कपड़े पहनोगे तो आपको भी हो जाएगा। तो इसीलिए हमें अवॉइड करना चाहिए किसी और के कपड़े यूज़ करने से। अपने ही कपड़े इस्तेमाल करें, साफ़ सुथरे इस्तेमाल करें तो आप हेल्दी रहेंगे, ओके?
चलिए पॉइंट्स टू रिमेंबर, क्या चीज़ें हमें इसमें याद रखनी है क्लोथ से रिलेटेड में। Clothes protect our body from heat, cold and rain. सबसे पहली बात कि क्लोथ्स जो है, कपड़े हमें ठंडी, गर्मी और बारिश से बचाते हैं। We must wear clothes to suit the season. हमें ऐसे कपड़े पहनने चाहिए जो सीज़न को सूट करें। We must always wear clean clothes. हमेशा साफ़ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए। तो answer in two three words में देखते हैं। How many seasons do we have? हमारे, uh, हमारे कंट्री में कितने सीज़न हैं? तो थ्री सीज़न है, summer, winter and rainy. Okay, three. What clothes do you wear for school? School के लिए हम कैसे कपड़े पहनते हैं? तो यूनिफॉर्म पहनते हैं। What do you wear in rainy season? बारिश में हम क्या पहनते हैं? Rain coat. What things do we use to clean our clothes? हम, हमें क्या यूज़ करना चाहिए कपड़े साफ रखने के लिए? सोप एंड वाटर। ओके, साबुन, पानी और ब्रश भी लिख सकते हैं। ओके, बट यहाँ पे मैंने सिर्फ सोप एंड वाटर लिखा है। ओके, नेक्स्ट है match the following. Gum boots. Gum boots का क्या मैच होगा? विंटर, समर, रेन। किसमें यूज़ करते हैं? रेन में, बारिश में यूज़ करते हैं। वुलन शॉल, शॉल हम विंटर में यूज़ करते हैं। कॉटन क्लोथ्स हम समर में यूज़ करते हैं। ओके, चलिए कुछ प्रोजेक्ट एंड एक्टिविटी, जैसा कि मैंने पहले भी बताया हर चैप्टर में छोटा सा एक प्रोजेक्ट और एक्टिविटी होती ही है। तो यहाँ पर एक पजल दिया हुआ है, चलिए सॉल्व करते हैं पजल्स को। इसके कुछ क्लूज दिए हैं। फर्स्ट क्लू है अक्रॉस और डाउन है। अक्रॉस मीन स्टूडेंट इस तरीके से, ओके, स्लिपिंग में, और डाउन मीन्स ऐसे स्टैंडिंग में। ओके, तो पहला है first number, we wear cloth these clothes in winter. ये कपड़े हम ठंडी में पहनते हैं। तो चलिए जाते हैं अक्रॉस में नंबर वन देखते हैं। देखिए नंबर वन तो वुलन क्लोथ्स, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा W double O double L E N woollen. Okay, second है we wear, we wear this shoes in rainy season. ये शूज़ हम रेनी सीजन में यूज़ करते हैं। तो नंबर टू चलिए ढूंढते हैं कहाँ पर है, यहाँ पे। तो कौन से हम शूज़ यूज़ करते हैं? Gum boots, G U M gum, B double O T S boots, gum boots. फिर है we wear these clothes in summer. ये कपड़े हम समर में यूज़ करते हैं। तो चलिए थ्री नंबर देखते हैं, यहाँ है cotton, C O double T O N cotton. फिर है हमारा लास्ट है अक्रॉस डाउन में एक ही है सिर्फ, we wear this in rainy season. ये कपड़े हम बारिश में यूज़ करते हैं। तो रेन में क्या यूज़ करते हैं स्टूडेंट, चलिए देखते हैं। Rain coat, R A I N rain, C O A T coat. Okay, तो ये हो गया रेन कोट। ओके, तो यहाँ पे जो है स्टूडेंट हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। I hope आपने आर क्लोथ्स के बारे में सीख लिया है बहुत कुछ, इसमें आपको समझ में आ गया है टॉपिक। सो, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।